गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Exam Study पर और मैं शुभम सिंह आपको आज फिर vocabulary का लेक्चर 15 कंप्लीट कराऊंगा, जो कि One Word Substitution का लेक्चर होगा। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। पहला हमारा वर्ड लिखा हुआ है the history of a man written by others, यानी किसी व्यक्ति की अगर जीवनी है और किसी व्यक्ति के बारे में किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा लिखा जाना क्या कहलाता है। ठीक है, the history यानी किसी पर्सन की हिस्ट्री किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा अगर लिखी जाती है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? बायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी या फिलिसाइड। ठीक है, तो अगर किसी दूसरे व्यक्ति की जीवनी किसी दूसरे व्यक्ति की, यानी कि अगर मैं हूँ, अगर मेरी जो हिस्ट्री है यानी कि, अ, मेरे बारे में अगर कोई दूसरा व्यक्ति लिखता है तो उसे हम लोग बोलते हैं बायोग्राफी, यानी कि जीवनी। लेकिन अगर किसी व्यक्ति की बारे में अगर वो स्वयं लिखता है तो उसे बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी, यानी कि आत्मकथा। नेक्स्ट वर्ड है फिलिसाइड। फिलिसाइड हमारा किस लिए आता है? फिलिसाइड का मतलब होता है जो अपनी संतान की हत्या करता है या संतान की हत्या करने वाला हत्यारा बोल सकते हैं, उसे फिलिसाइड बोलते हैं। नेक्स्ट है the plants and vegetation of a certain region. किसी खास जगह के, किसी एक सर्टन रीजन के जो वेजिटेशन होते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? फ्लोरा, फौना, एफॉरेस्टेशन। तो देखिए फ्लोरा एंड फौना, वेजिटेशन की अगर बात की गई है तो यहाँ पर हमारा क्या होगा? यहाँ पर हमारा होगा फ्लोरा। फ्लोरा मतलब होता है पेड़ पौधे, और फौना आता है जो हमारे पशु पक्षी होते हैं उनके लिए। लेकिन फ्लोरा एंड फौना ये एक साथ वर्ड पूछे जाते हैं। फ्लोरा एंड फौना मतलब होता है कि पेड़ पौधे, पशु पक्षी, अगर सभी के लिए एक वर्ड की बात करें तो हम flora and fauna word use करते हैं। अफॉरेस्टेशन मतलब क्या होता है? अफॉरेस्टेशन मतलब होता है अफॉरेस्टेशन, यानी कि इसका मतलब होता है आप प्लांटेशन कर रहे हैं, यानी कि पेड़ पौधे लगाना, वृक्षारोपण करना, उसके लिए हमारा वर्ड आता है अफॉरेस्टेशन या प्लांटेशन। लेकिन कहीं पर अगर वर्ड आपको लिखा मिले डिफॉरेस्टेशन या डिनंडेशन, डिनंडेशन, इसका मतलब होता है कि वृक्षों को काटना, वृक्षों को काटने के लिए डिफॉरेस्टेशन या डिनंडेशन वर्ड यूज किया जाता है। नेक्स्ट है that which catches fire quickly, यानी कि जिसमें बहुत ही जल्दी आग पकड़ती है और उसे हम लोग क्या बोलते हैं? इनफ्लेमेबल, इनकम्बस्टिबल, इनविंकिबल। ठीक है, तो आपने देखा होगा कि जो टैंकर होता है जिसमें पेट्रोल डीजल वगैरह होता है, और उसमें आप पीछे की तरह देखेंगे तो उसमें लिखा होगा, बड़ा बड़ा आपको दिखाई देगा, कभी आप गौर कीजिएगा, उसमें लिखा रहता है इनफ्लेमेबल, यानी कि अति ज्वलनशील, अति ज्वलनशील यानी कि बहुत ही जल्दी आग पकड़ता है। और इनकम्बस्टिबल मतलब होता है कि जो आग नहीं पकड़ता है उसे बोलते हैं इनकम्बस्टिबल। नेक्स्ट है इनविंकिबल मतलब होता है जो अजेय है, यानी कि जिसे जीता नहीं जा सकता, अजेय बोलते हैं उसे, इनविंकिबल, तो उसके लिए वर्ड यूज किया जाता है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ए। नेक्स्ट है that which can not be heard, यानी कि जिसे हम लोग सुन नहीं सकते हैं, जिसे सुना ना जा सके उसे बोलते हैं इनऑडिबल। ऑडिबल मतलब जो श्रव्य होता है, जिसे सुना जा सकता है उसे बोलते हैं ऑडिबल। इनएफिशिएबल मेमोरीज होती हैं वह मेमोरीज जिसे हम लोग, जिसे मिटाया ना जा सके, मिटाया ना जा सके। इफेस करना, इफेस करना मतलब किसी चीज को मिटाना, ठीक है, तो correct option A. Next word unable to pay one's डेप्ट, यानी कि वह पर, पर्सन जो अपना पैसा यानी कि डेप्ट जो कर्ज है वो नहीं आ, लौटा पाता है, चुका पाता है, उसे हम लोग बोलते हैं इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट बोल सकते हैं आप, बैंकरप्ट बोल सकते हैं, या फिर हम लोग बोल सकते हैं डेलिंक्वेंट। लेकिन इन सब के अलावा अगर ये वर्ड ना हो या अगर ये वर्ड हो, अगर आपको कहीं डिफ़ॉल्टर आता है तो डिफ़ॉल्टर बेसिकली ये एक प्रॉपर वर्ड है जिसके लिए जो व्यक्ति कर्जा नहीं चुका पाता है उसके लिए डिफ़ॉल्टर वर्ड यूज़ करते हैं। और इंसॉल्वेंट, बैंक्रप्सी, डेलिंक्वेंसी ये सब दिवालियापन, दिवालिया के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है बरोवर। बरोवर आप जानते हैं क्रेडिटर, ठीक है, देने वाला पैसा और लेने वाला। उसके बाद एक वर्ड आता है यूजरर। यूजरर आपको पता है जो सूदखोर होता है। नेक्स्ट है बॉर्न ऑफ अनमैरिड पेरेंट्स, यानी कि अगर अनमैरिड पेरेंट्स है उनसे अगर कोई बच्चा बॉर्न होता है तो उसे वो पहला हमारा लिखा लेक्टिमेट, इलेक्टिमेट चाइल्ड, ऑर्फन। तो लेक्टिमेट मतलब जो वैध होता है यानी कि लीगल जिसे बोलते हैं, और इलीगल यानी कि इलेक्टिमेट यानी कि अवैध संतान जिसे बोलते हैं, उसके लिए हमारा जो वर्ड आता है वो बोलते हैं इलेक्टिमेट चाइल्ड। ऑर्फन मतलब आपको पता है जो अनाथ यानी कि जिसके माँ या पिता ना हो, ठीक है। ऑर्फनेज बोलते हैं जो अनाथालय को, ऑर्फनेज यानी कि जो अनाथालय होते हैं उसके लिए ये वर्ड यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट वर्ड है an instrument for measuring the force of wind, यानी कि अगर हवा की जो स्पीड है, फोर्स है, दबाव है, उसको मापने के लिए कौन सा वर्ड यूज़ किया जाता है। पहला हमारा मैनोमीटर। मैनोमीटर क्या होता है? जो प्रेशर, यानी कि जो दाब के लिए यूज़ किया जाता है, दाब को मापने के लिए। माइक्रोमीटर जो स्मॉल थिंग्स को मापने के लिए। टेलीस्कोप आपको पता है जो दूरदर्शी होती है, ठीक है। एनिमोमीटर जो यूज़ किया जाता है वो किया जाता है विंड को। एनिमो, एनिमो वर्ड जहाँ पर आ जाता है, एनिमो मतलब होता है विंड, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा D. A book containing information of all branches of knowledge, यानी कि ऐसी बुक जिसमें सारे सभी ब्रांचेस के बारे में नॉलेज हो, उसे क्या बोलते हैं? कंपेंडियम, इंसाइक्लोपीडिया या लेजर, तो उसको बोलते हैं इंसाइक्लोपीडिया, ठीक है। कंपेंडियम मतलब क्या होता है? कंपेंडियम मतलब होता है जो हमारा सारांश होता है, सारांश की बात करते हैं, और इसके लिए वर्ड यूज़ किए जाते हैं एक्सट्रैक्ट, या आप यूज़ कर सकते हैं gist, G I S T. Summary आपको पता ही है, समरी, गिस्ट, एक्सट्रैक्ट, कंपेंडियम, सारांश या अर्क या निचोड़ किसी चीज़ का। लेजर आपको पता है जो लेजर होता है हमारा, जिसे हिंदी में अगर बात करें तो बही खाता बोलते हैं, जिसमें सारे अकाउंट्स की जानकारी होती है। A poem of mourning, mourn मतलब क्या होता है? मॉर्न मतलब होता है आ, शोक के लिए ये वर्ड यूज़ करते हैं, या रोना या विलाप करने के लिए। तो मॉर्निंग, मॉर्निंग वर्ड वहीं से बना है, अ पोम ऑफ मॉर्निंग, यानी कि जो आ, शोक वाली जो कविता होती है उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं हम लोग इलेजी या डर्ज, डी I R G, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। सोनेट, सोनेट क्या होता है? सोनेट एक 14 लाइंस की एक पोम होती है जिसे हम लोग बोलते हैं sonnet. Lyric, lyric, what is the means of lyric? आप देखते हैं कि सॉन्ग में जो लिरिक होते हैं, यानी कि जो शब्द होते हैं, जो लाइनें होती हैं, उसे हम लोग बोलते हैं लिरिक। एपिक मतलब आपको पता है जो हमारे वेद पुराण, वेद पुराण, महाकाव्य, ठीक है, ये सब होते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं epic. A game in which no one wins, ऐसा गेम जिसमें कोई भी ना कोई हारता है ना कोई जीतता है, ठीक है। अबेंडन, अबेंडन मतलब क्या होता है? अबेंडन का मतलब होता है किसी चीज़ को आप छोड़ दे रहे हैं, या यानी कि किसी को त्याग देने के लिए हम लोग रिजेक्ट आप बोल सकते हैं, उसके लिए अबेंडन वर्ड यूज़ किया जाता है। ड्रॉ, ड्रॉ इसे एंड इसमें वो साइलेंट होता है तो इसको ड्रॉ पढ़ते हैं, यानी कि ड्रॉ हो गया आप बोल सकते हैं। तो ड्रॉ या ड्रॉन यानी कि इसके दो अर्थ होते हैं, एक तो किसी चीज़ को आप ड्रॉ कर रहे हो यानी कि खी खींचना, किसी चीज़ को बनाना, ड्रॉ करना, और एक ड्रॉ मतलब होता है कि नो वन विंस, यानी कि कोई भी ना तो कोई जीतता है उसमें और ना ही कोई हारता है। नेक्स्ट है ऑब्सोलेट। ऑब्सोलेट मतलब होता है जो चीज़ प्रचलित नहीं होती है, यानी कि आउटडेटेड हो जाती है, या आप बोल सकते हैं कि फैशन से बाहर हो जाती है, ओल्ड फैशन बोल सकते हैं, ठीक है, ओल्ड फैशन बोल सकते हैं उसको। तो ऑब्सोलेट मतलब होता है जो अप्रचलित होता है। टू मच ऑफिशियली फॉर्मेलिटी, यानी कि बहुत ज़्यादा ऑफिशियली इसमें ऑफिशियल फॉर्मेलिटी होती है, उसको क्या बोलते हैं? डिले। डिले मतलब आपको पता है जो देरी होती है, देरी के लिए डिले वर्ड यूज़ करते हैं। ऑफिसनेस, ऑफिसनेस मतलब इन्फरेंस होता है, इंटरफेरेंस करना, ठीक है, इंटरफेरेंस और निष्कर्ष इन्फ्रेंस के लिए, इन्फ्रेंस और इंटरफेरेंस दोनों अलग अलग वर्ड हैं। फॉर्मेलिटी, आप किसी चीज़ की फॉर्मेलिटी कर रहे हैं, या रेड टेप, रेड टेप मतलब होता है जो लाल फीताशाही जिसे बोलते हैं, उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा D. A speech made without preparation, यानी कि बिना तैयारी की बोली गई स्पीच को क्या बोलते हैं हम लोग? डिबेट करना, यानी कि डिबेट तो आपको पता है बहस करने के लिए, या डिबेट होती है जो। एक्सटेम्पर, एक्सटेम्पर या एडलिब, एडलिब स्पीच बोलते हैं जिसे, या इम्प्रॉम्प्टू मतलब होता है कि जो, अ, बिना प्रिपरेशन के बोली जाती है उसके लिए ये वर्ड यूज़ करते हैं। तो बी नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा। इलोक्यूशन, इलोक्यूशन मतलब क्या होता है? इलोक्यूशन आप बोल सकते हैं, ओरेटरी बोल सकते हैं, गिफ्ट ऑफ द गैप बोल सकते हैं और ओरेटरी बोल सकते हैं। सभी का मतलब होता है जो अच्छा बोलता है, जिसके अंदर ये क्वालिटी होती है अच्छे बोलने की, अच्छा बोलने की कला, उसे बोलते हैं हम लोग elocution. Okay, thanks for watching Exam Study guys. और आप फीडबैक मुझे ज़रूर दें कैसा आपको ये लेक्चर लगा, और अगर कोई भी आपको डाउट है या आपका कोई सजेशन है तो आप मुझे ज़रूर प्रोवाइड करें उसमें। Okay, thank you.